अगर आप मेडिसिन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें चैनल को knowledge4indian। तो देखिए आज के वीडियो में हम बात करेंगे Sharkoferrol Syrup के बारे में। अब इस सिरप के क्या फ़ायदे हैं, क्या साइड इफेक्ट है, कैसे लेना है और क्या इसकी प्राइस है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज के इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो देखिए प्राइस से शुरुआत करें तो ये जो है थ्री सेवेंटी नाइन रुपीज़ में जो है आपको साढ़े चार सौ ग्राम सिरप मिलता है। तो देखिए ये जो है ग्राम में आता है, ग्राम में इसलिए आता है क्योंकि इसमें जो है मा-, ये जो है माल्ट एक्सट्रैक्ट होता है। अब जैसे कि आपने शहद देखा होगा, शहद कितना गाढ़ा होता है और शहद भी देखिएगा आप वो ग्राम में आता है। तो ये बहुत ही ज़्यादा ऐसे लिक्विड फॉर्म में नहीं है, गाढ़ा रहता है शहद की तरह, तो इसलिए ये ग्राम में दिया जाता है। अब इसको ख़रीदना कहाँ से है तो देखिए इसको आप कोई भी लोकल एलोपैथी मेडिकल स्टोर से खरीद सकते हो, या फिर वहाँ से नहीं मिलता है तो गूगल पर भी आप इसको ऑनलाइन सर्च करके देख सकते हो। बहुत सारी फार्मेसी वेबसाइट इसको सेल करती हैं और ये जो है Alembic pharma वालों का है जो कि काफ़ी अच्छी कंपनी है। अब अगर हम बात करें इसके कंपोजिशन के बारे में या फिर इसमें क्या-क्या है तो देखिए इससे हमको मिलता है iron, calcium, vitamin D3 जिसको आप कोलेकैल्सिफेरॉल भी बोलते हो। इसके अलावा विटामिन b12 मिलता है, विटामिन b9 मिलता है जिसको हम फॉलिक एसिड बोलते हैं। तो ये इसका कंपोजिशन है जिससे ये जो है सिरप बनाया जाता है। अब हम बात करें इसके फ़ायदे के बारे में या फिर किन-किन कंडीशन में हम इसको ले सकते हैं तो देखिए ये जो है मेनली बनाया गया है आपकी कमज़ोरी को दूर करने के लिए। अगर आपको कमज़ोरी से लगता है, एनर्जी की कमी लगती है या फिर आप थके थके रहते हैं तो उस कंडीशन में फ़ायदा करता है। या फिर आपको खून की कमी है, या फिर मैं ऐसा भी बोल सकता हूँ ये आपको खून की कमी नहीं होने देता है, आपके खून को बढ़ाने का काम करता है, आपके आरबीसी को इंक्रीज़ करता है। तो देखिए अगर आपको खून की कमी होगी तो आपको बॉडी के अंदर ऑक्सीजन की भी कमी हो जाएगी, आपको सांस लेने में तकलीफ़ होगी, या कोई भी आप काम करेंगे तो आपकी सांस फूल जाएगी, आप हाँफने लगेंगे। तो इस टाइप से प्रॉब्लम होती है अगर हमको खून की कमी हो जाए तो। तो ये जो है खून की कमी नहीं होने देती है और हमारे बॉडी में ऑक्सीजन सही तरीके से जो है मिलता है हमारे बॉडी के अंदर जो ऑर्गन्स होते हैं उनको। इसके अलावा ये हड्डियों को मजबूत करने का काम करती है। इसके अलावा मसल्स को भी ये मजबूत करने का काम करती है ये मेडिसिन। इसके अलावा देखिए अगर आपको कोई भी बीमारी हुई थी, मान लीजिए जो है एक वायरल फीवर ही हुआ था आपको, तो आपने देखा होगा कि अगर आपको सिंपल बुखार भी हो जाए ना तो उसके बाद जब आप ठीक होते हैं ना तो आपको काफ़ी कमज़ोरी बनी रहती है कई दिनों तक। तो वो कमज़ोरी को या फिर आपको जल्दी रिकवर होना है तो आप इसको ले सकते हो। ये एक प्रकार से आपको जल्दी रिकवर कर देती है ये Sharkoferrol Syrup. इसके अलावा देखिए pregnancy में ले सकते हैं। pregnancy में लेडीज़ों के लिए काफ़ी अच्छी मेडिसिन है। pregnancy में जो बच्चा होता है उसके ग्रोथ और डेवलपमेंट में काफ़ी मदद करती है।
और उसके ब्रेन के विकास को मदद करती है जो बच्चा होता है। इसके अलावा आफ्टर डिलीवरी भी लेडीज़ें इसको ले सकती हैं। इसके अलावा जिन लेडीज़ों को मीनोपॉज हो जाता है वो ले सकती हैं, क्योंकि मीनोपॉज के बाद जो है इस टाइप से जो है सप्लीमेंट की या इस टाइप से जो है मेडिसिन की रिक्वायरमेंट होती है लेडीज़ों को। इसके अलावा देखिए ओल्ड एज में ले सकते हैं, जिनकी उम्र ज़्यादा हो गई है, जिनकी उम्र साठ साल से ज़्यादा हो गई है तो वो ले सकते हैं, उनको भी इस टाइप से जो है मेडिसिन की ज़रूरत पड़ती है। तो इधर जो है इसके जो मेन फ़ायदे थे उनके बारे में मैंने आपको बता दिया है। अब हम बात करते हैं डोज के बारे में, कैसे लेना होता है। तो देखिए जनरली इसको एक चम्मच आप एक दिन में एक ही बार लीजिए, लेकिन देखिए अगर आपको प्रॉब्लम है या फिर आपको कोई भी iron की डेफिशिएंसी है, calcium की डेफिशिएंसी है, आपको कोई दिक्कत है, तो उस कंडीशन में एक चम्मच से काम नहीं चलेगा। उस कंडीशन में इसको दो बार लेना पड़ता है और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो उस कंडीशन में इसको तीन बार तक हम ले सकते हैं। तो एक एक चम्मच करके आप तीन बार लीजिए अगर ज़्यादा प्रॉब्लम है तो, या फिर आप केवल फिटनेस के लिए लेना चाहते हैं, आप एकदम फिट रहें, हेल्दी रहें, तो उस कंडीशन में आप एक दिन में एक ही बार लीजिए, मतलब एक दिन में एक ही चम्मच लीजिए। अब देखिए सिंपल इसको आप ऐसे भी ले सकते हो या फिर आप इसको दूध के साथ ले सकते हो। अब दूध के साथ अगर आपको कोई दिक्कत है तो हल्के गुनगुने पानी के साथ भी ले सकते हो। तो डेढ़ सौ से दो सौ एम एल के बीच दूध होना चाहिए, या दूध नहीं तो हल्का गुनगुना पानी होना चाहिए डेढ़ सौ से दो सौ एम एल के बीच। या फिर आप चाहें ना तो इसको एक चम्मच में डालिए और वैसे पी सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है और इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा है। आपको ऐसा लगेगा कि आप जो है शहद पी रहे हैं, तो कोई दिक्कत नहीं, आप ऐसे भी ले सकते हैं। अब देखिए इसको मेल फीमेल कोई भी ले सकते हैं, लेकिन छोटे बच्चों के लिए नहीं है, बड़े बच्चे ले सकते हैं। छः साल से जो बड़ा बच्चा है वो ले सकता है। उस बच्चों को जो है पाँच एम एल देना होता है, या फिर जो है एक बार डॉक्टर से सलाह कर लें तो बेहतर रहेगा। बाकी pregnancy में लेडीज़ इसको बिल्कुल ले सकती हैं। आप कब तक लेना है तो देखिए इसको आप जो है एक महीना कम से कम लेकर देखिए, बाकी डिपेंड करेगा आपकी प्रॉब्लम पर, आपकी बीमारी पर। जैसे कि pregnancy में इसको लंबे समय तक चलाया जाता है, अगर प्रॉब्लम ज़्यादा है तो इसको लंबे समय तक ले सकते हैं, दो महीने, तीन महीने, चार महीने, छः महीने, या फिर आप डॉक्टर से सलाह करें। और इसके साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो शरीर में खुजली हो सकती है, शरीर में रैशेस या फिर पेट खराब हो सकता है। और देखिए इधर जिनको डायबिटीज़ है ना वो पहले डॉक्टर से सलाह कर लें तभी लें। और इसके अलावा कोई भी इस टाइप से मेडिसिन नहीं लेना है, क्योंकि ऑलरेडी आप इसको ले रहे हो तो ऊपर से आपको इस टाइप से कोई मेडिसिन और लोगे तो कोई मतलब नहीं है। ओवरडोज हमको किसी मेडिसिन का नहीं करना चाहिए। बाकी आपको देखिएगा आपको पंद्रह दिन में ही इसका फ़ायदा दिखने लगेगा। जैसे ही आप पंद्रह दिन लोगे तो आपको फ़ायदा नज़र आने लगेगा और हर किसी पर रिजल्ट अलग-अलग आता है। इसके अलावा देखिए alcohol, smoking, junk food, fast food, बाहर का खाना पीना ये सब बंद कर दें, सब हेल्थ के लिए बेकार होता है। आप हेल्दी डाइट लें, एक हेल्दी लाइफ स्टाइल रखें। इसके अलावा थोड़ी बहुत एक्सरसाइज करते रहें, एक्सरसाइज काफ़ी अच्छी होती है हमारी हेल्थ के लिए। तो इधर मेरा वीडियो खत्म होता है और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए और इस टाइप से अगर आपको और भी वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड जो कि मैं डेली बनाते रहता हूँ तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए, देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 indian.